तो ये एक और अपडेट है आज का, जो एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के जो कॉइन्स होते हैं, ठीक है, BUNC कंडीशन जिसको बोलते हैं। मैंने लास्ट टाइम भी इसको लाया था और काफ़ी सारे लोगों ने परचेज़ किया इसको, ठीक है। तो और भी लोगों की रिक्वायरमेंट थी और मैंने जो लास्ट टाइम लाया था वो सिर्फ RARE COIN ही थे इन कॉमेमोरेटिव कॉइन्स में से, यानी कि स्मारक सिक्कों में से। लेकिन इस बार जो है पूरे जो भी कॉइन्स है, चाहे उसमें कॉमन हो या चाहे रेयर हो, सबको मैंने यहाँ पे भी एक सेट बना करके लिया हुआ है, जिसमें इस टाइप से आपको एक सेट पूरा का पूरा कॉमेमोरेटिव कॉइन्स का मिल सकता है, ठीक है। देख सकते हैं आप, इसमें पाँच पैसे से लेके दस पैसे के सारे कॉइन है और बीस पैसे के भी कॉइन्स है स्मारक सिक्के, और इसमें रेयर और कॉमन सारे हैं, लेकिन सबकी कंडीशन इस टाइप की आपको देखने मिलेगी, जो हम बोल सकते हैं almost BUNC type की जो कंडीशन होती है वो कंडीशन के ये कॉइन्स है, ठीक है। चाहे वो पाँच पैसे का आप देख लो, ठीक है, चाहे कोई दस पैसे का देख लो आप, तो सारे इस टाइप के अनटच कंडीशन में मिले हैं, इसके लिए मैंने लिया है। और जिन लोगों को ये सेट चाहिए वो मांग सकते हैं, बता सकते हैं। मेरे पास ये लगभग पाँच सेट पूरे हैं, इस टाइप के पाँच सेट आपको मिलेंगे, जो इसकी प्राइस रहेगी थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़, यानी कि तीन हज़ार दो सौ रुपये में ये पूरा सेट आपको मिल सकता है। तो जिनको भी बाय करना है पूरा का पूरा सेट का ही ऑर्डर देंगे। और जिन लोगों का एल्यूमिनियम मैग्नीशियम का ऑर्डर पिछला रहता था वो अब मैं करके उनको भेज दूंगा, लेकिन अब जिनको भी ये वाले कॉइन्स बाय करने हैं ध्यान रखना ये सेट ही मिलेगा, ठीक है। पर्टिकुलर कोई RARE COIN अगर आपको ख़रीदना है तो उसका ऑर्डर अभी फ़िलहाल नहीं हम लेंगे, आगे जब देखेंगे कभी रहेगा तो मैं बताऊंगा आपको। लेकिन कैसा है वो जल्दी एक एक कॉइन नहीं लाया जाएगा, इसलिए मैंने पूरा सेट ही बना दिया है। अभी रात के लगभग दस बज रहे हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि भाई ये काम कंप्लीट करके ही इस तरीके से दिखा दूं कि एक सेट आप कंप्लीट लेके रख सकते हैं एज it is. और इसमें जो मैंने फोल्डर्स में जो लगाया है वो स्लीव्स के साथ लगाया हुआ है, यानी ये जो स्लीव्स आती है फोल्डर की जिसके अंदर कॉइन रखा जाता है, उसके बाद फिर जो फोल्डर है कॉइन फोल्डर को पिनअप किया जाता है ताकि जो स्लीव है वो प्रोटेक्ट करे, प्रिजर्व करे इन कॉइन्स को। तो इसलिए मैंने ये जो स्पेशली इन कॉइन्स को इस टाइप से पिनअप किया हुआ है, क्योंकि ये आपको पता है ना एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के जो कॉइन्स होते हैं इनका जो लस्टर है, इसको, इस पर जो चमक होती है, इसको संभालना इजी टास्क नहीं होता है, इजी काम नहीं है। यानी कि अगर इस पर आप थोड़ा बहुत भी इसको आप यूज़ में ले लो ना तो दो चार दिन के अंदर ही इसका लस्टर ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी इसके ऊपर की चमक निकल जाएगी। लेकिन जब ये स्लीव्स में होते हैं और स्लीव्स के साथ पिनअप करके हम रखते हैं तो ये सालों साल के लिए प्रिजर्व हो सकते हैं अगर आप इनको सही जगह स्टोर करके रखते हैं। तो इसी तरीके से ये पिनअप किए हुए हैं, खाली इसके ऊपर लिखा हुआ नहीं है। जिन लोगों को चाहिए होगा मैं लिख के भी दे दूंगा, और मेरे पास स्टिकर्स भी हैं इसके, वो स्टिकर्स मैं ऐड करके इसमें से दे दूंगा। बताता हूँ स्टिकर भी, ये स्टिकर्स भी हैं। ये पूरा का पूरा एक कॉमरमेटिव जितने भी कॉइन्स आए एक पैसे से लेके आ, मेरे ख्याल से 2022 तक जितने भी कॉइन्स आए हैं उनका सब में इसका बना हुआ है नाम के साथ, ठीक है। तो ये मैं स्टिकर भी इस पर लगा के दे सकता हूँ आपको कॉइन्स के ऊपर। तो इससे होगा ये आपको डिटेलिंग भी दिख जाएगी, कौन सा कॉइन है, उसका वेट क्या है, उसका शेप क्या है, ठीक है, उसका साइज़ क्या है वगैरह वगैरह, उसका नाम क्या है, कौन से ईयर में ये आया हुआ है। तो ये इस टाइप के स्टिकर्स भी हैं मेरे पास। तो इसको लगा करके पूरा कंप्लीट ये मैं आपको बना के दे सकता हूँ। पूरे सेट की प्राइस मैंने बता दी है, थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ होगी, ठीक है। और सिंगल जिनके कॉइन्स के ऑर्डर थे उनके भी ऑर्डर्स फिलअप होने वाले हैं। साथ में ये सेट अगर किसी को चाहिए तो बेस्ट ऑप्शन है, इसको ले सकते हैं, ठीक है। और कुछ दिखाने जा रहा हूँ आप लोगों को इसी वीडियो में। ये आप देख सकते हैं वन रुपीज़ के 2019 के कॉइन है, हैदराबाद मिंट के, ठीक है। मिंट के तरफ से जो पैकिंग होती है उसी पैकिंग में आए हुए ये कॉइन है। अगर किसी को चाहिए तो ऑर्डर कर सकते हैं। ये पूरा का पूरा पाउच मिलेगा, सिंगल डबल कॉइन नहीं मिलेंगे, ठीक है। ये यूएनसी कंडीशन के है 2019 के, कहीं ना कहीं चारों मिंट से ये स्केयर कैटेगरी में माने जाते हैं। और हैदराबाद और नोएडा मिंट की ही ज़्यादा डिमांड है। हालांकि मेरे पास नोएडा भी आने वाला है, बॉम्बे भी आने वाला है, और ऐसा अभी सुनने में आया है कि कलकत्ता मिंट जो है वो उसमें हुआ ही नहीं है। अभी वो ज़रा कंफर्मेशन करना है मुझे। बात ये पता चली है कि इसमें जो ये हैदराबाद मिंट आता है इसी में बहुत सारे ऐसे सिक्के हैं जिसमें आ, मिंट मार्क जो होता है स्टार वाला, वो बहुत ही पुअर स्ट्रक होता है, यानी कि वो मिंट नहीं हो पाता सही से, उस वजह से वो दिखता नहीं है। तो लोगों को लगता है शायद वो कलकत्ता मिंट का है, हालांकि बना हुआ होता है हैदराबाद मिंट से ही। तो ये बेस पे इसमें चारों मिंट से कहा जाता है, ऐसा मुझे पता चला है। एक्चुअल में इसमें तीन मिंट से ही ढलाई हुई है, जैसे हैदराबाद और नोएडा और बॉम्बे। तो फ़िलहाल ये तीन तो मेरे पास आने वाले हैं। आज मेरे पास ये हैदराबाद के आ चुके हैं, कल शायद नोएडा के और बॉम्बे के भी आ जाएंगे। और ए के एम का ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री वाला भी पाउच जिनका था ऑर्डर वो भी आ जाएगा। महाराणा प्रताप के कॉइन हैदराबाद मिंट के वन रुपीज़ के, स्टील वाले जो कॉइन है ये भी कुछ अवेलेबल है मेरे पास। हालांकि ये अभी पर्सनल लेवल पे ही जो लोगों ने बोला हुआ है उनके ये दिए जाएंगे, उनको दे दिए जाएंगे। ये अभी सेलिंग के लिए ऑर्डर आप लोग अगर देना चाहते हैं तो मुझसे पर्सनल में मैसेज पे आप बात कर सकते हैं, तो फिर मैं बताऊंगा इसके बारे में डिटेल आपको, ठीक है। वैसे प्राइस की बात करूं तो ये आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। हैदराबाद मिंट से आप देख सकते हैं, ठीक है। ये हैदराबाद मिंट का महाराणा प्रताप का सिक्का है और यूएनसी कंडीशन में है। तो ये कुछ बताना था कि भाई इस टाइप से अभी कुछ और भी कलेक्शन है जो आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। ख़ास करके ये यूएनसी का सेट है जिसमें एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के जितने भी कॉइन्स हैं, पाँच पैसे से लेके दस पैसा बीस पैसा, सारे इसमें आपको मिल जाएंगे। रेयर भी है और कलेक्टेबल भी है, ठीक है। आज के वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। बाय।